हेलो एवरीवन, आज हम सातवीं कक्षा की उड़ान कार्यपुस्तिका के विषय Hindi में दी गई गतिविधि को अच्छी तरह से सॉल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक मेरे चैनल का हिस्सा नहीं बने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे से और भी जो मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और मेरी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो देखिए शुरुआत करते हैं। गतिविधि एक, वर्तमान दक्षता से संबंधित। यहाँ पर देखिए एक बार ये दे रखा है नीम टूथपेस्ट। यहाँ देखो ये क्या है बच्चों बताओ, एक टूथपेस्ट है और साथ में क्या है, एक ब्रश है, है ना। और टूथपेस्ट के ऊपर क्या लिख रखा है यहाँ पर देखो, नीम टूथपेस्ट, यानी नीम की टूथपेस्ट है ये, और साथ में ही एक ब्रश भी दे रखा है। और यहाँ नीचे बताओ ये क्या लिख रखा है, पढ़ के बताओ। मोती जैसे चमकते दांतों का राज। और यहाँ पर देखो कुछ विशेषताएं दे रखी है कि अगर हम ये नीम का टूथपेस्ट करेंगे तो इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। स्वस्थ मसूड़े, दुर्गंध से छुटकारा यानी दुर्गंध नहीं आएगी, दांतों के पीलेपन को दूर करें, मजबूत दांत, ये दांत मजबूत बनाएगा, और सांसों में ताजगी, और यहाँ लिख रखा है कीटाणु से रक्षा, ये हमारी कीटाणुओं से भी रक्षा करेगा। अब आगे यहाँ देखो 100 ग्राम पेस्ट के साथ एक ब्रश मुफ्त। तो इसमें 100 ग्राम की अगर कोई पेस्ट लेगा तो उसके साथ एक ब्रश भी मुफ्त मिलेगा, मुफ्त मिलेगा, है ना। और यहाँ संपर्क में लिख रखा है नीचे शर्मा जनरल स्टोर और इसका टोल फ्री नंबर है। तो अब सभी बच्चों ने ये ध्यान से देख लिया ना, हाँ, क्योंकि अब जो नीचे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं बच्चों इसी से रिलेटेड हैं, जो मैंने अब यहाँ ऊपर आपको ये दिखाया था। यहाँ देखिए ये विज्ञापन दिखाया था ना, ये नीम टूथपेस्ट वाला, तो इसी पर आधारित कुछ क्वेश्चंस के आंसर आपको अब देने हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, यह विज्ञापन किसके बारे में है? ऑप्शन दे रखे हैं, देखो हाथ के बारे में है, पैर के बारे में, दांतों के या पेट के। किसके बारे में है बताओ? ये विज्ञापन दांतों के बारे में है, है ना, तो ग ऑप्शन आएगा। अब सेकंड क्वेश्चन देखो कि 100 ग्राम पेस्ट के साथ क्या मुफ्त है, क्या मुफ्त मिलेगा बताओ? क्रीम मुफ्त मिलेगी, पाउडर, ब्रश या साबुन? क्या मिलेगा? ब्रश जो है वो फ्री मिलेगा। तो यहाँ पर हमारा आंसर ऑप्शन जो होगा ग, ब्रश, ये होगा, ठीक है।
ये ऑप्शन है। आगे थर्ड क्वेश्चन पूछा इसने, दुर्गंध का विलोम। विलोम होता है बच्चों उल्टा, विपरीत। तो दुर्गंध का विलोम बताना है हमें। ऑप्शन दे रखे हैं अच्छा, सुंदर, सुगंध या सभी। तो इसमें ग ऑप्शन आएगा सुगंध, यानी कि दुर्गंध का विलोम होता है सुगंध। आगे है विज्ञापन अनुसार मोती जैसे चमकदार दांतों का राज है। क्या राज है बताओ? चमकदार मोती के जैसे चमकते हुए दांतों का राज क्या बताया गया है इसमें? एलोवेरा टूथपेस्ट बताया गया है, नीम टूथपेस्ट है, केवल पानी है या दंतमंजन? क्या है? नीम टूथपेस्ट है ना। विज्ञापन नीम टूथपेस्ट का था तो ऑप्शन यहाँ पर ख आएगा। अब आगे है पांचवा क्वेश्चन, निम्न शब्दों का सटीक मिलान कीजिए, यानी सही मिलान करना है हमें। यहाँ देखिए पेट दे रखा है और इसमें देखिए एक बार यहाँ यानी कि हमारे शरीर के अंगों के नाम आ गए हैं, ये पेट, दांत, आँख, कान, सिर, और यहाँ इनके साथ हमें मिलान करना है। पेट है, पेट को तो भाई स्वादिष्ट भोजन चाहिए है ना, तो स्वादिष्ट भोजन के साथ कर देंगे। दांत, दांत का हम करेंगे स्वस्थ मसूड़े से। और आँख, आँख जो है वो मनोहारी दृश्य देखने के लिए होती है भाई, है ना, सुंदर सुंदर दृश्य देखते हैं आँखों से तो हम। अब है कान, कान का होगा मज़ेदार कहानी, कानों से तो मज़ेदार कहानियाँ सुनते हैं हम, है ना। और सिर, सिर का है काले घने बाल, सिर के ऊपर हमारे काले घने बाल ही सुंदर लगते हैं, है ना। हम्म, अब इसी तरह से आगे देखिए एक बार, आगे यहाँ आएगी गतिविधि टू। यहाँ दे रखा है इस कविता को पढ़ो और आगे बढ़ाओ। अब आपको ये कविता पढ़नी है और आगे बढ़ना है। तो सबसे पहले हम इस कविता को ध्यान से पढ़ेंगे, सभी बच्चे सुनेंगे। सोन चिड़ैया फरफर उड़कर बादल के घर जाएगी, ठंडा ठंडा पानी पीकर गट गट प्यास बुझाएगी। सोन चिड़ैया फरफर उड़कर खेत खेत में दाना चुगकर अपना पेट फुलाएगी, है ना। तो यहाँ पर देखो ये क्या है बताओ, ये सोन चिड़ैया दे रखी है, इसकी पिक्चर दे रखी है, तस्वीर दे रखी है सोन चिड़ैया की, और सोन चिड़ैया के ऊपर ही ये कविता दी गई है कि सोन चिड़ैया जो है वो फरफर उड़ती है और बादलों तक पहुंच जाती है, है ना।
और ये ठंडा ठंडा पानी पीती है और फिर ठंडा ठंडा पानी गट गट पीकर अपनी प्यास बुझाती है और सोन चिड़िया जो है वो फर फर उड़ती है और खेत में दाना चुगती है और इस तरह से अपना पेट भर लेती है है ना। अब आगे देखो, यहाँ दिया गया बच्चों कि दी गई खाली जगह में इस गीत पर कोई चित्र बनाकर अपने दोस्तों को दिखाओ और उनका बनाया चित्र भी देखो। यहाँ लिख रखा है छात्र स्वयं चित्र बनाए। तो बच्चों यहाँ दी गई जगह पर आपको ये चित्र खुद यहाँ बनाना है। कोई भी चित्र बना सकते हैं आप, किसी चिड़िया का चित्र बना दीजिए, उड़ती हुई चिड़िया का या दाना चुगती हुई चिड़िया का। इससे आपको अपनी मनपसंद कोई भी यहाँ पर चित्र बना देना है, ठीक है। और अपने दोस्तों को भी बोलना है कि आपको भी चित्र बनाना, फिर आप अपना भी चित्र देखिए, अपने दोस्तों का भी चित्र देखिए, ओके। अब इसी तरह से आगे देखिए एक बार, यहाँ आगे दे रखा है, जैसे चिड़िया फरफर उड़ती है वैसे मेंढक बोलता है, डैश बोलता है। मतलब मेंढक कैसे बोलता है ये हमें यहाँ पर लिखना है। चिड़िया फरफर उड़ती है ये बात ठीक है, और मेंढक कैसे करता है बताओ? मेंढक टरटर बोलता है, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे टर टर, ठीक, ये लिख देंगे। ये ट ढंग से सही नहीं लिखा गया, थोड़ा ट, ये र, ये र, टर टर, ठीक है। अब आगे यहाँ दे रखा है गट गट झट पट खट खट, ठीक है। और इस साइड दे रखा है प्यास। तो हमें इसमें यहाँ खाली स्थान भरने हैं, ठीक है, कि हम क्या खाली स्थान भरेंगे। तो देखिए एक बार यहाँ पर ये तुकबंदी वाले शब्द लगते हैं, गट गट, झटपट, खट खट। इसी तरह से प्यास, हम इसी तरह से कर सकते हैं, यहाँ पर भी लिख सकते हैं आस, और लिख सकते हैं जैसे खास, ठीक है। तो इस तरह से शब्द लिख देंगे। आगे अगर तुम चिड़िया होते तो क्या करते। अब यहाँ पर बताया बच्चों कि अगर तुम चिड़िया होते क्या करते, तो यहाँ पर जो ये जगह दे रखी है ना, यहाँ पर लिखना है आपको, कुछ दो तीन लाइनें लिखनी है। जैसे आप कह सकते हो कि मैं अगर चिड़िया होता तो दूर उड़कर चला जाता, सभी लोगों को देख सकता था, कहीं पर भी जाकर पानी पी सकता था, है ना। इस तरह से आपको अपनी बात यहाँ पर तीन चार लाइनें खुद ही लिखनी है बच्चों। आगे है घर का पर्यायवाची है। यहाँ घर का पर्यायवाची पूछा है। अब दे रखा है दरवाज़ा, खिड़की, गृह या छत, तो इसका ऑप्शन ग आएगा गृह। घर का पर्यायवाची होता है गृह, ठीक है।
तो बच्चों, आज इसमें केवल इतना ही। आगे जो गतिविधि तीन दे रखी है, उसके लिए नई वीडियो में मैं ये आपको गतिविधि समझाऊंगी। तो हम फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।